हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube family. कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक होंगे, हम भी सब ठीक हैं। अल्लाह पाक हम सबको ठीक रखे। तो चलें जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और चिकन ना ये कल लेके आए थे तो मुझे ना बोनलेस चाहिए था, ब्रेस्ट के पीस चाहिए थे। तो वीकेंड था, मैंने कहा चलें बच्चों को मैंने लंच देना होता है तो प्रिपरेशन थोड़ी सी कर लूँ और पूरा वीक जो है ना फिर आराम से गुजर जाता है। तो थोड़ी सी मैंने इस तरह से छोटी पीसेस में चिकन को काट लिया है और बाकी मुझे स्टेक्स बनाने थे तो वो मैंने इस तरह हैमर की मदद से थोड़े से ना उसको अच्छी तरह से फ्लैट कर लिया है। तो उसके अंदर मैंने डाल दिया ब्लैक पेपर डाली है, क्रश जो रेड चिल्ली है वो डाल दी है, थोड़ा सा मैंने सोया सॉस और चिली सॉस और इसके अंदर विनेगर जाएगा और इसको अच्छी तरह से ना मैं मिक्स करके रख लूँगी। आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट इसके अंदर सॉल्ट भी ऐड कर लें। तो इसकी मैरिनेशन करके तो मैंने एक साइड पे रख दी थी और बाकी जो मैंने पीसेस छोटे काट लिए थे तो उसकी मैं मैरिनेशन अब तैयार करूँगी। तो मेरे बच्चे ना शुरू से एक्चुअली खाते थे, स्कूल से हमने इनका स्टार्ट भी करवाया था, लेकिन बच्चों को पता नहीं क्या स्कूल का जो है ना अच्छा नहीं लगा खाना उधर का। तो इन्होंने कहा कि मामा हमने उधर से नहीं खाना, आप हमें ना लंच घर से दिया करें। तो फिर हमने ना उधर से स्टॉप करवा दिया था, हालांकि हम पैसे भी उधर पे करते थे। तो बच्चों को ना शुरू से आदत पड़ी हुई है। मैं जब पाकिस्तान में थे ना तो बच्चे स्कूल जाते थे तो मैं घर से इनको लंच देती थी, तो बच्चे मेरे ना बहुत कम खाते, ना होने के बराबर बाहर से। तो इनको बाहर की चीज़ें जो है ना अच्छी नहीं लगती। तो हमारी पूरी फैमिली का ये हाल है, क्योंकि बाज़ लोग जो खाते हैं ना बाहर से उनको ज़्यादा आदत होती है, लेकिन हम बहुत कम खाते हैं। तो वैसे भी मैं ख़ुद भी ये प्रेफर करती हूँ कि बच्चे घर से ही खाएँ तो अच्छी बात है, हेल्दी फूड होता है तो माएँ अपने सामने बनाती हैं। तो चलें बहरहाल कभी कभार जो है ना खाना भी पड़ जाता है, ऐसा टाइम आ जाता है, मजबूरी भी बन जाती बंदे की। तो बाकी इसके अंदर मैंने योगर्ट डाल दिया है, धनिया पाउडर, ज़ीरा powder, chilli red chilli powder है, हल्दी पाउडर, नमक और अजवाइन डाली है मैंने, और सारे मसाले डाल के तो उसको अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया। इसकी जो मैरिनेशन जो हो गई है रेडी, चिकन डाल के। तो दो मैंने बॉक्स ले लिए थे, इनके अंदर मैं डाल के ना इनको फ्रीज़ कर दूंगी। तो इस तरह जब आपने बनाना हो तो एक घंटा पहले आप निकाल दें बाहर, अच्छी तरह से ये डीफ्रोस्ट हो जाता है। तो इस तरह चीज़ बनी हो ना तो आपको ना थोड़ा बहुत आइडिया हो जाता है कि क्या बनाना क्या नहीं बनाना, क्योंकि चिकन को आप इस तरह मैरिनेट कर लें, क्योंकि एट अ टाइम तो ये होता नहीं है, तो थोड़ा टाइम तो ये लेता है। तो इस तरह चीज़ें पहले जो ना मैनेज करके रख लेना तो फिर आपको ना दिक्कत नहीं होती इतनी ज़्यादा। तो अब मैं इसको फ्रीज़र में रख दूंगी। अगर आपने बनाना है घंटे बाद बनाना, आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं, अदरवाइज़ इसको फ्रिज में फ्रीज़र में सॉरी रख दें आप।
तो बच्चों के लिए इधर मैं बना रही हूँ जूस। तो जूस बनाने के लिए मैंने थोड़े से फ्रूट काट लिए थे, एप्पल है, ऑरेंज है और उसमें कैरेट और चुकंदर। तो बाकी ये मैं मशीन जो ली थी ना, ये वाली मैंने इस, ये मैंने ना अमेज़ोन से ली थी। तो काफ़ी मैंने अमेज़ोन पे सर्च किया और ये मुझे अच्छी लगी थी, तो फिर मैंने उधर से बाय की है। तो इसको मैं बंद कर रही थी, मैंने कहा चले मैं आपके सामने थोड़ा सा कर लूँ, तो जिसके पास है या किस जिसने लेनी है तो उस आइडिया भी थोड़ा सा हो जाता बंदे को, क्योंकि जब ये मेरे पास आई थी तो थोड़ा सा मुझे भी नहीं पता चल रहा था कि इसका क्या है। फिर वो बुक देते हैं साथ, तो मैंने देखा था, तो फिर बंदे को ऐसा ऐसा सारा कुछ ही समझ आ जाती है। तो इसका ये वाला बटन जो है ना आपने पुश करना है तो फिर ये लगा देनी है और जब आप पुश करेंगे तो ये बाहर आ जाएगी। तो इस तरह से आप इसकी फ़िटिंग कर लें। और इसका ये मुझे फ़ायदा लगा था कि एक मशीन होती है कि उसके अंदर सारा गूदा वगैरह जाता है तो उसकी जो है ना क्लीनिंग करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसके साथ उन्होंने दो बॉक्स दिए हैं, एक के अंदर जूस जाएगा और एक के अंदर सारा गूदा जो है ना वो आगे आ जाएगा। तो आप इस तरह से बॉक्स उठाएं और उसे बिन में फेंक दें, आपको इतना ज़्यादा झंझट नहीं करना पड़ेगा। तो इसका मुझे ये ना बहुत अच्छी चीज़ लगी थी, इसलिए आप थोड़ी सी एक्सपेंसिव चीज़ ले लें, वो अच्छी ज़्यादा होती है। ठीक है, अपनी जेब के हिसाब से लेनी हर बंदे ने। तो मुझे ये अच्छी लगी थी, फिर मैंने ये वाली बाय की है। तो जब से मैं यूज़ कर रही हूँ इसका रिज़ल्ट जो है ना बहुत अच्छा है। तो जब आपका दिल करे आप आराम से जूस वगैरह बनाएं, बच्चों को दें, खुद इंजॉय करें। तो जिसने भी ये लेनी है अमेज़ोन पे जाके लें, ये इसका नाम भी नीचे मेंशन हो रहा है, आपको नज़र भी आ रहा होगा, आप इसका शॉर्ट स्क्रीन ले लें। तो बच्चों के लिए मैंने ये जूस बना लिया था अलहदा से, और मैंने जो ना चुकंदर का पीना था तो बच्चे कह रहे थे कि मामा हमें जो है ना सिंपल देना आपने, तो मैंने इनके लिए गाजर का और सेब और ऑरेंज डाल दिया था। तो अपने लिए मैं अलहदा से बना के उसके अंदर मिक्स करूँगी, तो बच्चों को मैं ये दे दूँगी, तो बड़ा मज़े का बनता है। बाज़ार के जूसेस जो पीते हैं हम, वो उनकी निस्बत तो ये बड़ा ही फ़ायदेमंद है। तो आप अपने बच्चों को फ़्रेश बना के दें, एक दफ़ा आप चीज़ ले लें इस तरह थोड़े पैसे ख़र्च करके, तो आप जो भी फ्रूट वगैरह लेके आते हैं तो आप बच्चों को फ़्रेश इस तरह बना दें, तो उसकी फ़्रेश की तो क्या ही बात है। तो बच्चों के लिए मैंने जूस रेडी कर लिया, अपने लिए मैंने चुकंदर का रखा है। चुकंदर वैसे बिल्कुल भी नहीं खाया जाता मेरे से, तो इसका जूस जो है ना आप बना के ऑरेंज के अंदर मिक्स करके पी लें तो वो ठीक रहता है। तो अलहदा से जो खाना है ना वो पता नहीं कैसे अजीब सा फील <laughs> होता है, पता नहीं सबको ही होता है या मुझे होता है। तो अब मैं बना रही हूँ इधर achari जो bengan बनाऊँगी आज। तो पाकिस्तान में जैसे bengan छोटे छोटे मिलते हैं ना, वो इधर नहीं है, मुझे मार्केट से इधर बड़े मिले थे। तो एशियन शॉप से या दूसरी तुर्किश मार्केट में मिल जाते होंगे, लेकिन ये जो मैं लेके आती हूँ ये बड़े वाले हैं। तो मेरा दिल था कि आज ना मैं इनको इस तरह ना मसाला डाल के तो इस तरह स्टीम में बनाऊँ। तो मैंने इसके अंदर साथ अचारी मसाला लिया, मेरा जो होममेड है, इसके अंदर धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर है, चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ी सी मैंने इसके अंदर हींग डाल दी है, नमक और ये जिंजर मैंने डाला इसके अंदर फ्रेश ग्रेट करके, थोड़ी सी सब्ज़ मिर्चें हैं। मस्टर्ड ऑयल इसके अंदर जाएगा, टू टेबल स्पून जाएगा। आप इसके अंदर कुकिंग ऑयल भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन मस्टर्ड ऑयल अगर आप डालेंगे इसका ज़्यादा टेस्ट आएगा। पाकिस्तान में वो प्याज का मसाला बना के जैसे इसके अंदर फिलिंग करते हैं तो उससे ये टोटली डिफरेंट है। आप लाजमी इस रेसिपी को बनाना और ट्राई करना। तो बैंगन मैंने अच्छी तरह से वॉश करके इनके पीछे वाले हिस्से को थोड़ा सा साफ़ कर लिया था, तो डंडियाँ जो थी इसकी मैंने काट दी हैं पीछे से थोड़ी सी। तो ये बड़े वाले हैं इस तरह, तो इसके अंदर मसाला नहीं जा सकता था, तो मैंने ना इनको मिड से ऐसे ना काट लिया था, हाफ कर लिया था, ताकि इसके अच्छी तरह से ना इसके अंदर मसाला चला जाए। तो वो छोटे वाले बैंगन अगर हो ना तो वो बिल्कुल वो तो सही बन जाते हैं, लेकिन ये कि इनको ज़रा थोड़ा सा इस तरह मसाला जाता तो वो सारा बाहर आ जाना था। तो इस तरह से फिर मैंने चार इसके अंदर कट लगा लिए थे, जैसे दूसरे बैंगन के अंदर लगाते हैं। तो इस तरह फिर इसके अंदर ना मसाले की फिलिंग कर दूँगी। जब आपने मसाले की इसके अंदर फिलिंग करनी है ना तो अच्छी तरह से चम्मच के साथ इसको साइडों पे लगाना है, ताकि वो सारा जो मसाला ना अंदर साइडों पे चला जाए। तो इसको ऐसे नहीं मैं फ्राई करूँगी क्योंकि इसका मसाला जो ना इस तरह से बाहर आ जाएगा। तो एक मैंने इस तरह से धागा ले लिया था, नलकी ली है, उसको अच्छी तरह से हर बैंगन पे लपेट के ना धागे से, ताकि ये मसाला बाहर ना आए इसका। तो पैन में आप थोड़ा सा घी डालें और सारे मैंने इस तरह से अंदर डाल दिए थे और ऊपर से ढक्कन लगा दिया है। तो आ, स्लो जो है ना आ, इसकी जो आग है ना <laughs> बिल्कुल नीचे से आपने हल्की रखनी, ताकि अगर तेज़ हुई ना ये जल जाएंगे नीचे से। तो हल्की जो आंच होगी ना तो उस पर ये देखें आपको स्टीम में ये नज़र आ रहे हैं कि पक्के हैं थोड़े से, तो फिर आप इसको टर्न कर दें दूसरी साइड पे। इतने ये मज़े के बने थे, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट्स में आपने लाजमी बताना है कि आप यकीन करें इतने खट्टे थे, बिल्कुल अचार का टेस्ट इसके अंदर आ रहा था। तो मुझे ये दूसरे जो बैंगन हम बनाते हैं ना मसाला डाल के प्याज वाला, उससे ये कहीं ज़्यादा जो है ना अच्छे लगे हैं। तो जब ये बिल्कुल डन हो गए थे ना तो मैंने इसके ऊपर से ना अनियन थोड़े से ऐसे ना रिंग की शक्ल में काट के डाल दिए थे, तो ये स्टीम में ही बन गए थे। क्योंकि इनको एंड पे आप डालना, अगर पहले डाल देंगे तो बिल्कुल ये साथ ही मिक्स हो जाएंगे।
तो थो, मैंने इनको थोड़ी देर ही रखा है स्टीम पे। तो ये देख लें जी बैंगनों की फ़ाइनल लुक माशाल्लाह से इतने मज़े के बने थे। तो मेरे मुंह में अभी भी पानी आ रहा है, इतने खट्टे बने थे। ज़रूर आपने बनाने और मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना है। तो बैंगनों की ये देख लें जी फ़ाइनल लुक। तो मेरे चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट्स करना तो आपने बिल्कुल भी नहीं भूलना। तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।